धरने पर mamta banarjee बैठी थी, कोर्ट की सुनवाई भी हुई, कोर्ट ने कमिश्नर से पूछताछ का आदेश भी दे दिया, लेकिन mamta banarjee का धरना खत्म नहीं हुआ, बल्कि mamta banarjee और तेवरों के साथ मैदान में उतर आईं, ये बताते हुए कि अदालत का फैसला उनके लिए असल में एक मॉरल विक्ट्री यानी कि नैतिक जीत है। आज mamta banarjee के लिए राहत यह है कि सीबीआई कोलकाता के पुलिस कमिश्नर को गिरफ्तार नहीं कर सकेगी और पूछताछ के लिए एक न्यूट्रल जगह शिलांग को तय भी कर, कर दिया गया। लेकिन बीजेपी की व्याख्या इससे बिल्कुल अलग है। पार्टी कह रही है कि जिस राजीव कुमार को सीबीआई से mamta banarjee बचाना चाहती थी, वो अब सीबीआई के सामने पेशी से बच नहीं पाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने 20 फरवरी को मामले की अगली सुनवाई रख दी। अदालत ने ममता सरकार के डीजीपी और मुख्य सचिव को अवमानना के मामले में नोटिस भी भेज दिया, क्योंकि सीबीआई की दलील थी कि जांच में रुकावट डालकर कोर्ट का अपमान किया गया। सुप्रीम कोर्ट में तो कानूनी लड़ाई चलती रहेगी, लेकिन mamta banarjee ने इस पर राजनीतिक लड़ाई का मैदान अब भी नहीं छोड़ा है। वो धरने पर डटी हुई हैं। कुल मिलाकर माहौल ऐसा है कि बंगाल में ममता बनाम मोदी सरकार की जोरदार लड़ाई अभी आगे बढ़ने के पूरे आसार हैं, जिसका असर चुनाव तक देखा जाएगा। इसलिए आज Dangal में पूछेंगे कि बंगाल के संग्राम में नैतिक जीत किसकी हुई है। राजीव कुमार से पूछताछ क्या ममता के लिए झटका है? ममता का धरना क्या सिर्फ चुनावी स्टंट है? चुनाव के लिए घोटाले की जांच भटकी या फिर भड़की? और बंगाल को लेकर क्या संस्थाओं से दादागिरी हो रही है? आज का Dangal इन्हीं सवालों पर होगा।
भारतीय जनता पार्टी सर्वोच्च न्यायालय के इस आदेश की सराहना करती है, आभार व्यक्त करती है और पश्चिम बंगाल में अराजकता और गुंडागर्दी का प्रतीक बनी तृणमूल की सरकार पर जो कटाक्ष हुआ है आज इस सर्वोच्च न्यायालय के आदेश, आदेश के आधार पर, वो अपने आप में भारतीय राजनीति में इस बात को प्रतिस्थापित करता है कि दो दिन से चल रहा ममता जी का ये बनावटी प्रोटेस्ट संरक्षण है गरीबों के लुटेरों के लिए।
वो जो नम्रता से, with humility we accept what he has said, that they had also, center had also said there was armed rebellion in Bengal, the constitutional breakdown in Bengal. कुछ तो नहीं बोला कोर्ट। कोर्ट ये भी बोला you cannot arrest the police commissioner and the chief justice In all humility, he has worked out a nice peace formula where the police commissioner will not, cannot be arrested. They cannot, he cannot, does not need to go to the CBI office. Shillong में मीटिंग होगा, he will cooperate. So it's very good.
लेकिन सीबीआई यही तो कह रही थी कि हम पूछताछ करना चाहते हैं।
ये बड़ा, ये बड़ा बात है भैया, ये बड़ा बात है यार। संविधान बचा, बचा, देश बचा, फेडरल स्ट्रक्चर बचा।
नहीं, जो नेता ऑलरेडी करप्शन में फंसे हुए हैं, इनके ऊपर इंक्वायरी चल रही है, कोई तो जेल भी होके आए हैं, ऐसे लोग सारे चोर एक हैं, हम सब चोर एक हैं, ये स्लोगन यहाँ सुनाई दे रही है। सब लोग इसलिए एक जगह आ रहे हैं। आज तक जो हमारे देश की राजनीति चल रही थी, भ्रष्टाचार की राजनीति, अब वो बंद होने वाली है। इससे डर करके सारे लोग इकट्ठा आ रहे हैं। समाज लेकिन इनको और एकदम समर्थन नहीं करेगी, लोगों के सामने इनका मुखौटा निकल गया है।
इस हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा पैसा किसके पास है मुझे बता दीजिए। एक ही पार्टी के पास, और वो भी खुलेआम कैश में। आप देखते हो उत्तर प्रदेश की इलेक्शन में, गुजरात की इलेक्शन में सबसे ज़्यादा पैसा है। तो सबसे ज़्यादा पैसे वाली पार्टी साफ है। अरे भैया, भ्रष्ट, भ्रष्टाचार तो वहाँ पकड़ा जाएगा। अब दो हज़ार उन्नीस के बाद आप देखना क्या होगा।
तो आपको बता दें कि Dangal में आज हमारे साथ कौन-कौन से मेहमान हैं। संबित पात्रा हमारे साथ हैं, वो बीजेपी का पक्ष रखेंगे। राजीव त्यागी कांग्रेस का पक्ष रखेंगे। मणिशंकर चटर्जी टीएमसी के समर्थक हैं, टीएमसी का पक्ष रखेंगे। अजय आलोक जेडीयू के प्रवक्ता हैं। नवनीत वासन पूर्व ज्वाइंट डायरेक्टर हैं सीबीआई के, और एएल बनर्जी पूर्व डीजीपी हैं उत्तर प्रदेश के। एक सीबीआई का पक्ष बताएंगे और एक पुलिस का पक्ष बताएंगे, दोनों से बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले संबित पात्रा, अदालत में पश्चिम बंगाल की तरफ से जो वकील पेश हुए उन्होंने कहा कि हम न्यूट्रल वेन्यू पे डिस्कशन चाहते हैं। अदालत ने कहा न्यूट्रल वेन्यू पे डिस्कशन कर लीजिए, इनको गिरफ्तार मत कीजिएगा। आपकी जीत कैसे हुई फिर? सीबीआई की जीत कैसे हुई?
देखिए, तीन प्रार्थना अर्थात प्रेयर्स थे सीबीआई के सुप्रीम कोर्ट के सामने। प्रार्थना नंबर एक कि राजीव कुमार जो अभी तक सीबीआई के साथ सहयोग नहीं कर रहे हैं, सीबीआई के सामने आए और सीबीआई उनसे पूछताछ कर सके। उसमें गिरफ्तारी की बात ही नहीं थी, पूछताछ की बात थी। दूसरा जो प्रार्थना सीबीआई ने किया था सुप्रीम कोर्ट से कि कंटेम्प्ट नोटिस भेजा जाए तीन लोगों के खिलाफ, डीजी पुलिस के खिलाफ, चीफ सेक्रेटरी के खिलाफ और राजीव कुमार जी के खिलाफ। और जो तीसरी प्रार्थना थी वो यह थी कि कंटेम्प्ट नोटिस भेजा जाए उन तमाम ऑफिसर्स, जो पुलिस के ऑफिसर्स वेस्ट बंगाल के हैं, जिन्होंने सीबीआई के ऑफिसर्स को हरास किया है। तीनों में जीत हुई सीबीआई की। जो पहली प्रार्थना थी वो सुप्रीम कोर्ट ने मान लिया। रंजन गोगोई साहब ने कहा कि राजीव कुमार एक साधारण नागरिक हैं, वो कानून से बड़े नहीं हैं और वेस्ट बंगाल की सरकार को इस पूरे प्रक्रिया में भाग लेने में डर काहे बात का है। आप बिल्कुल जाइए, सीबीआई के सामने अपने आप को जांच के लिए प्रस्तुत करिए, एक न्यूट्रल वेन्यू अर्थात शिलोंग में जाइए। इसके पीछे भी बहुत बड़ा निहितार्थ है। न्यूट्रल वेन्यू का अर्थ होता है जिस वेन्यू में लॉ एंड ऑर्डर की परिस्थिति मेंटेन्ड हो, वहां किसी प्रकार से इंटरफियरेंस ना हो सके बाहरी तत्वों का। अर्थात कहीं ना कहीं आज सुप्रीम कोर्ट ने माना कि जो कलकत्ता है या जो वेस्ट बंगाल है, स्टेट ऑफ वेस्ट बंगाल, वो बिल्कुल उचित स्थान नहीं है जहां पूछताछ हो सकता है, क्योंकि वहां कहीं ना कहीं
पात्रा जी, न्यूट्रल वेन्यू की डिमांड किसने की थी? सीबीआई ने की थी या पश्चिम बंगाल की तरफ से की गई थी?
नहीं, अगर मैं बोल रहा हूं अभिषेक मनु सिंघवी ने भी कर ली हो तो क्या हो गया? क्यों नहीं वो बंगाल में किसी प्रकार की जांच चाहते थे? इसीलिए ना कि कहीं ना कहीं इंटरफेरेंस होगा। जो दूसरी बात थी जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कंटेम्प्ट नोटिस भेजा जाएगा तीनों को, ताकि वो 18 फरवरी तक अपने विषय को रख सके और 20 फरवरी तक सुप्रीम कोर्ट के सामने chief just, chief secretary, DG police और राजीव कुमार प्रस्तुत हो सके। और तीसरी बात सुप्रीम कोर्ट ने कहा, बिल्कुल सही बात है, कंटेम्प्ट नोटिस भेजिए तमाम उन कलकत्ता पुलिस ऑफिसर्स को जिन्होंने सीबीआई के अफसर्स को हाउंड किया था, उनके साथ बदसलूकी की थी, इसलिए उनको कंटेम्प्ट नोटिस भेजा गया। अब आप बुद्धिमान हैं, हम सब यहां मुझे लगता है बुद्धिमान हैं, किसकी जीत और किसका हार इसमें कौन सी बड़ी बात है। आप याद करिए mamta banarjee जी खुद ही कह रही थी कि कैसे पूछताछ करिएगा राजीव Kumar के साथ, Rajiv Kumar तो विश्व के सबसे अच्छा कमिश्नर हैं।
ठीक sir, okay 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 ओके. मणिशंकर चटर्जी, लड़ाई इस बात की थी कि कमिश्नर से पूछताछ कैसे कर लेगी सीबीआई। अब पूछताछ का आदेश हो गया तो मॉरल विक्ट्री कैसे हो गई फिर आपकी?
तो गुड इवनिंग। तो संबित पात्रा आप खुश है तो ऑर्डर जो है सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर दिया आप खुश है ना? देखिए क्या बात है, बात ये है इतना देर से अगर, अगर सुप्रीम कोर्ट का बोलने का बाद ये आपको मालूम होगा संबित जी कि शिलोंग में अच्छा है कलकत्ता में नहीं है। अगर ऐसा हो तो पुलिस क्यों नहीं पहले से सुप्रीम कोर्ट गया और कोई कोर्ट में नहीं गया कि उसका दूसरा जायगा में इंटरोगेशन करने से अच्छा होगा, पुलिस नहीं गया। बात यह है कि जिस तरीका से सीबीआई उस दिन आया, ये जो प्रोसीड्योर है, इसलिए जो आम आदमी का जो वेस्ट बंगाल का है उसमें उसको जो मैसेज दिया कि राजीव कुमार ही एक एक्यूज्ड है, जो मैसेज दिया वो रिटर्न नहीं है, बट वो जो महल बनाया जो सीबीआई ही एक्यूज्ड है, उसका अरेस्ट करने के लिए आया, उसको सीक्रेट कोई ऑपरेशन करने के लिए आया और कोई कोई करने के लिए आया। ये जो प्रोसीड्योर है उसका ऑब्जेक्शन mamta banarjee किया है, क्योंकि एक एक को तो बोलना चाहिए ना, अगर ये आज नहीं करेगा तो कल दूसरी करेगा, तो कोई कोई ना कोई किसी को बोलना है mamta banarjee किया। ये फर्स्ट जो पैराग्राफ है ऑर्डर में क्लियरली जो Supreme Court says that in any circumstances no coercive action should be taken including the arrest against the Rajiv Kumar. तो इससे बड़ी बात क्या है? आप शिलोंग ले जाइए, चाहे सिंगापुर ले जाइए, चाहे दूसरी बात जाएगा ले जाइए, हम तो जाने के लिए कोई मना नहीं किया है, कोई रिफ्यूज नहीं किया है। और सेकंड थिंग ये है, in spite of several notice if I not turn up before the CBI office, why not you should go before the court for obtaining any order that बार बार हम चर्चा कर रही है, बार बार बोल रहा है आप राजीव कुमार नहीं आता है तो क्यों नहीं कोर्ट से ऑर्डर नहीं लिया?
इसके बाद जब सीबीआई को गाड़ी से पकड़ के ले गया कलकत्ता पुलिस, सीबीआई का एक ऑफिसर बोला हमारा साथ सबका सबूत है, सब दिखाएगा सुप्रीम कोर्ट में। हम भी एज एन एडवोकेट वेटेड दस क्या सबूत वो सुप्रीम कोर्ट के दिखाएगा। अगर ये दिखाएगा कि ये कोर्ट का ऑर्डर है, ऑर्डर के मुताबिक वो गया राजीव कुमार का घर पे, तब हम ममता बनर्जी को बोलता नहीं ममता बनर्जी गलत है, लेकिन no document submitted before the court and first day Supreme Court says that ऐसा कोई क्या बोल, वो क्या बोलता है सीबीआई कि उसका पास ऐसा कोई डॉक्यूमेंट है वो नष्ट कर देना चाहता है।
ठीक, okay, ठीक है, ठीक है सर,
सुप्रीम कोर्ट क्या बोला, आप दिखाइए क्या क्या डॉक्यूमेंट हो, तो इसमें
okay okay
रोहित जी
इतना सबक सिखाएगा वो भारतवर्ष का आम आदमी देखेगा कैसा सिक्का देगा।
okay okay. Chatterjee साहब, चटर्जी साहब, मणिशंकर जी, मणिशंकर जी, मणिशंकर जी, मणिशंकर जी, मणिशंकर जी, मेरी आवाज आ रही है आपको?
लेकिन वो क्या है, आज कोई डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस किया, जो ऑर्डर हुआ यूजुअल ऑर्डर हुआ, अगर ऐसा कोई जनरल पब्लिक सुप्रीम कोर्ट में जाएगा तो ऐसा ही ऑर्डर होगा, इसमें कोई बीजेपी का कोई ऑर्डर नहीं है।
मणिशंकर जी, मेरी आवाज आ रही है आपको?
इसमें अगर खुश है Sambit Patra, तो I am very happy.
मणिशंकर जी, Manishankar ji, Manishankar ji, थोड़ा सा समय का ध्यान आप खुद ही रख लें तो अच्छा रहेगा।
Yes,
टोका टाकी मुझे करना अच्छा भी नहीं लगता। आप लोग खुद ही अगर समय निर्धारित करके पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे तो बड़ा अच्छा लगेगा, ताकि उसमें किसी को टोका टाकी करनी नहीं पड़े। संबित पात्रा इंटरवीन करना चाहते हैं, हालांकि मुझे बाकी मेहमानों के पास जाना है। संबित पात्रा, छोटा सा इंटरजेक्शन, उसके बाद मैं राजीव त्यागी, अजय आलोक के पास जा रहा हूं। बोलिए,
देखिए, जहां तक पूरे वेस्ट बंगाल के तंत्र का कहना था, उनका क्या कहना था कि राजीव कुमार से पूछताछ नहीं हो सकती है, इसलिए नहीं हो सकती है क्योंकि he is the best commissioner of the world, ये था। आज वो गिर गया। दूसरी बात इन्होंने कहा क्या आपने डॉक्यूमेंट सबमिट किया?
नहीं नहीं, वो तो बाद में, वो तो बाद का बात है, वो,
सर मैं कंप्लीट कर लूं, बीच में मत बोलिए आप, प्लीज बीच में मत बोलिए।
वो तो, वो तो बाद का बात है। ममता बनर्जी बोला, अगर हम, हम मानते हैं कि संबित पात्र सबसे अच्छा आदमी है, मेरा ख्याल से हो सकता है।
अरे भैया प्लीज प्लीज भैया मैं कंप्लीट कर लूं। मणिशंकर अय्यर साहब, रोहित रोहित जी जरा Manishankar Iyer जी को बोलिए मैं कंप्लीट कर लूं, उसके बाद
It is a thinking of our beloved chief minister.
मैं इंतजार करता हूं मेरी बारी का। ठीक है, देखिए पहली बात तो इन्होंने कहा कि क्या क्या प्रूफ दिया कोर्ट को, ये दिया ना तेईस पेज का एफिडेविट दिया सीबीआई ने, इसमें सत्रह नंबर पेज में लिखा कि जो सीडीआर है, कॉल डिटेल रिकॉर्ड्स है, किस प्रकार से उसको डिस्ट्रॉय करने की कोशिश राजीव कुमार जी ने किया।
पूरा कीजिए पात्रा जी, पूरा कीजिए।
इन सब विषयों का संज्ञान लेते हुए कोर्ट ने कहा कि राजीव कुमार जी को इंट्रोगेशन फेस करना पड़ेगा। यही तो जीत है, और क्या होता है। आप कह रहे थे नहीं पड़ेगा, हम कह रहे थे पड़ेगा, आज इंट्रोगेशन फेस करना पड़ेगा।
Sambit Patra,
ठीक है, ओके। राजीव त्यागी, कौन जीता कौन हारा?
मुझे अपना नाम पता है मणिशंकर अय्यर साहब,
ओके राजीव त्यागी, कौन जीता कौन हारा?
Sambit Patra, अगर, अगर, अगर हम किसी को जांच करना चाहते हैं तो उसको नोटिस दिया जाता है, ठीक है, तो
देखिए, हम तो शुरू से एक बात कह रहे आ रहे थे।
एक सेकेंड, चटर्जी साहब, चटर्जी साहब, चटर्जी साहब, चटर्जी साहब, सर सुन लीजिए ना।
नोटिस दिया अकॉर्डिंग टू the CBI दे दो बार नोटिस दिया लेकिन वो आया नहीं। In spite of the notice if not turn up, तो what procedure should be adopted to obtain a court?
Manishankar ji, Manishankar ji, Manishankar ji, Manishankar ji, Manishankar ji,
What document is submitted before the Supreme Court, that is your own, own statement.
तो ये सब कोर्ट ने बताना था ना जाके
That, that is not
Manishankar ji, Sambit
आपने।
order of the court.
Patra ji, आप प्लीज, आप रिवर्ट नहीं करें संबित जी प्लीज, वरना फिर बात बढ़ती चली जाती है, लोग एक दूसरे के साथ ही एक दूसरे पर टीका टिप्पणी करने उतर आते हैं। मणिशंकर जी, मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं एक एक करके, जब मैं आपके पास आऊंगा दोबारा आप तब बोलीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब राजीव त्यागी को सुन लीजिए, आपको बीच में अगर लगे किसी की बात पे आपको बोलना है, आप हाथ उठा दीजिएगा।
मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आप नए हैं, पहली बार आए हैं मेरे शो पर, इसलिए मैं ये चीजें आपको पहले से बता दे रहा हूं ताकि कोई अप्रिय स्थिति पैदा ना हो।
देखिए
प्लीज राजीव त्यागी, कौन जीता कौन हारा?
देखिए, परसों से ही रोहित जी मैंने को डिबेट पे रहा और कांग्रेस पार्टी की तरफ से बहुत स्पष्ट मैंने कहा कि दो इसमें पहलू हैं। पहला पहलू भ्रष्टाचार, जो चिटफंड का मामला है, शारदा चिटफंड, उसकी निष्पक्ष रूप से जांच होनी चाहिए और प्रत्येक आरोपी की जांच होनी चाहिए और जांच सीबीआई को करनी चाहिए। कल परसों से हम लोग बाग इस बात का डिमांड कर रहे थे। दूसरी बात, एक संवैधानिक ढांचा जो देश का, उसका सम्मान प्रत्येक राजनीतिक दल को करना चाहिए और संवैधानिक ढांचे के हिसाब से जो स्पेशल पुलिस एक्ट है उसके हिसाब से मैं जहां तक समझता हूं सीबीआई को ये स्पष्ट निर्देश है कि सीबीआई यदि कोई गिरफ्तारी करना चाहती है या सीबीआई किसी से इंटरोगेशन करना चाहती है तो उसको एक फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट से कहीं ना कहीं ऑर्डर लेना चाहिए था। दूसरी बात जो बहुत महत्वपूर्ण है, सीबीआई जब कोर्ट में गई और कोर्ट में जाकर के उसने ये सब चीजें की, जब समन का सम्मान राजीव कुमार नहीं कर रहे थे तो कोर्ट में जाकर के भी इसका आदेश लिया जा सकता था। हालांकि राजीव कुमार जी के चरित्र हनन का एक प्रोसेस चालू हो गया है जहां तक मैं समझता हूं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, लेकिन मैं राजीव राजीव कुमार जी का हिमायती नहीं हूं, उनको निश्चित रूप से धरने पर जाने से बचना चाहिए था। लेकिन एपेक्स कोर्ट ने जो 2014 में एक निर्णय दिया था, एक कोर्ट, एक कोर्ट किया था, वो पढ़ के बता देता हूं, उससे समझ में आ जाएगा कि जांच किस तरफ जा रही थी। सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर पास किया था नौ पांच दो हजार चौदह को, उसमें बहुत स्पष्ट उन्होंने कहा था the state police agency has done well in making seizures, in registering cases, in complaint, in completing investigation in most of the cases and filing charge sheets and bring those who are responsible to the book. तो ये तो राजीव कुमार जी के बारे में सुप्रीम कोर्ट ने कहा। अब बात आती है शारदा चिटफंड के अलावा और सारे बहुत सारे चिटफंड हैं, हम सीबीआई से आग्रह करना चाहेंगे।
त्यागी जी थोड़ा सा रोक रहा हूं आपको, थोड़ा सा रोक रहा हूं।
लास्ट सेंटेंस कह दूं प्लीज, लास्ट सेंटेंस कह दूं?
नहीं, आपका लास्ट सेंटेंस नहीं है सर, लास्ट पैरा शुरू कर रहे हैं आप, इसलिए मैं उसको उसको पहले से भांपते हुए आपको थोड़ा सा रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि रुक जाइए, क्योंकि जहां तक आपने बोला है आज की डिबेट में सर अभी अभी के लिए मुझे लगता है इतना पर्याप्त है।
नहीं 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 नहीं, एक सेंटेंस कह दूं बस, एक सेंटेंस छोटा सा, हाँ एक पहले नहीं बोलूंगा।
एक सेकंड, हाँ एक सेंटेंस ही बोलिएगा, एक पैरा मत बोलिएगा, बोलिए।
हम ये आग्रह करते हैं सीबीआई से कि सीबीआई जांच करे, निश्चित रूप से सारा का जो एक बहुत बड़ा चिटफंड का नेक्सस था उसकी जांच होनी चाहिए, पर्ल ग्रुप का जो नेक्सस है चिटफंड का उसकी भी जांच होनी चाहिए, मुकुल राय जो भारतीय जनता पार्टी के बड़े लीडर हैं वेस्ट बंगाल के उनकी जांच होनी चाहिए और हेमंता विश्वास की भी जांच होनी चाहिए।
सही त्यागी जी, आपकी सरकार में रहते हुए कितनी आपने जांच की थी इनकी, उस पर भी सवाल होगा फिर बाद में।
My dear friend, ये 2013 का मामला है, 2014 में खत्म हो गया और सारा की जांच तो क्या नाम सुप्रीम कोर्ट कर ही रहा था।
ठीक सर, मैं कह रहा हूं ना सर, सर सर मैं कह ही तो रहा हूं, मैं कह तो रहा हूं सर, वो सारी चीजें मैं भी जानता हूं सर, आप भी जानते हैं, और आप भी जानते हैं उस समय आप क्यों नहीं हाथ डालते थे, आपके कौन से दोस्त उनके दोस्त थे और आपके कौन से दुश्मन उनके दुश्मन थे, इसलिए छोड़ देते हैं उसको सर।
प्लीज देखिए, बता दिया ना जी, बता दिया। नो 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 नो, बदनाम मत करिए रोहित सरदाना, रोहित सरदाना बदनाम मत करिए कांग्रेस को यहां बैठ करके, ये बदनाम मत करिए कांग्रेस को यहां बैठ करके।
सर छोड़ दीजिए उसको, अभी रुक जाइए। अजय आलोक, आज की स्थिति में टीएमसी कह रही हमारी नैतिक जीत है, राजीव त्यागी कह रहे हैं कि सीबीआई की हार है।
देखिए प्लीज, मैं बो डाउन नहीं होता हूं इस तरह की टैक्टिक्स से।
अगर नैतिक जीत है अजय आलोक तो फिर नैतिक शब्द क्यों लगा रहे हैं? बोले ना कि हम जीत गए, हमारी जीत है, उसको नैतिकता का आवरण उड़ाने की कोशिश क्यों कर रही है टीएमसी?
रोहित जी, वो शेर आपने सुना है? खुद से जीतने की जिद है मेरी, खुद से जीतने की जिद है मेरी, मुझे खुद ही को हराना है। तो ममता दीदी तो यहाँ पे गड्ढा भी खुद ही खोना, गड्ढे में गिरी भी खुद ही, अब कह रही हैं कि मैं निकलूंगी तब जब मेरा मन करेगा। अरे आपसे सीबीआई पूछताछ करने गई थी, एक तो आप सारे तमाम प्रोटोकॉल तोड़ के चीफ मिनिस्टर होके आप एक पुलिस कमिश्नर के घर पहुंच जाती हैं, वहां पूरी कैबिनेट को बुलवा लेती हैं, आप सीबीआई के ऑफिसर को डिटेन कर लेती हैं, पूरा हंगामा देश भर में मच जाता है, फिर रात में आप धरने पे बैठ जाती हैं। धरने पे बैठ के जब सुप्रीम कोर्ट आ जाएगा वही पूछताछ, सुप्रीम कोर्ट कहता है कि सुप्रीम कोर्ट पूछताछ कर लेता, आप कहती हैं कि मेरी नैतिक जीत है। तो आप खुद ही हार रही हैं, खुद ही आप जीत रही हैं, तो आपको कोई क्या करेगा? लेकिन जिद के आगे लोकतंत्र नहीं चलता है और लोकतंत्र को थामने का काम इन्होंने किया है। एक जो संवैधानिक ढांचा है हमारे देश का और एक जो संवैधानिक विधि से जिस देश को चलता है, एक व्यक्ति की जिद ने उस पूरे संवैधानिक ढांचा की मर्यादा को कम करने का काम किया। ये खुद आज बंगाल के सब लोग कह रहे हैं, चाहे वो प्रखर बुद्धिजीवी हो, मत भूलिए बंगाल विवेकानंद का प्रदेश है, एक से एक बुद्धिजीवी रविन्द्रनाथ टैगोर से लेकर हर लोग निकले हैं वहां पे। इस तरह की जिद और इस तरह की बेवकूफी कहीं से किसी को शोभा नहीं देती है, खासकर वैसे व्यक्ति को जो उच्च संवैधानिक पद पर बैठा हुआ है।